नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परीचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत पूर्ण जानकारी को ले करके जहां आए आज हम सभी कनेर के फूल के बारे में जानते हैं ये एक ऐसा फूल है जो हर जगह बहुत ही आसानी से मिल जाता है यहां त देखा जा सकता है यह सदा हरित जाड़ी है जो हिमाले में नेपाल से लेकर पश्चिम के कश्मीर तक गंगा के उपरी मैदान और मध्य प्रदेश में बहुतायत मात्रा में पाई जाती है अन्य प्रदेशों में यह कम पाई जाती है परंतु संपूर भारत में अपने दिखा मई से अक्टूबर तक भोतायत में खिलते रहते हैं इसे रेगिस्तान का गुलाब भी कहते हैं कनेर का पोधा एक जाड़ी नुमा पोधा होता है इसकी उचाई 10 से 12 फूट की होती है कनेर के पोधे की शाखाओं पर 3-3 के जोड़े में पत्ते लगे हुए होते हैं यह पत् कनेर और सफेद कनेर के पोधे के पत्ते रूखे होते हैं कनेर के पोधे को अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है हम आपको वो नाम भी बता देते हैं क्योंकि हो सकता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हूँ जो दूसरी जगह के हूँ या अलग- पश्व मारक, शतकुंब, हायमार, करवीर कहते हैं, हिंदी में कनेर, कनेला कहते हैं, मराथी में कनेहेर, बेंगोली में करवी, अर्भी में दिफली, पंजाबी में कनीर, तेलगु में कस्तूरी पेटे, इत्यादी नामों से अलग-अलग जगों पे जाना जाता है ये, और श तोड़ने से एक सफेद द्रव्य निकलता है जिसका प्रियोग और शधी के रूप में किया जाता है। कुछ लोगों का मानना है कि कनेर के पेण इतने जहरीले होते हैं कि साप भी इसके आसपास नहीं आते हैं। कनेर का रस, कडवा, तीखा, कशैला, लगु, रूखा एवं घर्म होता है। इसका पका हुआ फल कडवा होता है। को में उपचार को, सबसे पहले तो घाव के लिए कनेर के सूखे हुए पत्तों का चून बना कर घाव पर लगाने से घाव जल्द ही भर जाता है। इसके अलावा फोड़े फूंसियों पर कनेर के लाल फूलों को पीश कर लेप बना लें और यह लेप फोड़े फूंसियों पर दिन में दो से तिन बार लगाएं। इससे फोड़े फूंसिया जल्दी ठीक हो जाते हैं। इसका लेप बवासीर एवं कुष्ट रोग को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। साप बिच्छू का जहर जिहां सफेद कनेर की जड़ को घिसकर डंक पर लेप करने या इसके पत्तों का रस पिलाने से साप या बिच्छू का जहर उतर जाता है। इसके अलावा अगर आप हरदय शूल से परिशान हैं तो कनेर के पोधे की जड़ की च्छाल की 100-200 मिलिलिटर की मात्रा को भोजन के बाद खाने से हरदय की वेदना कम हो जाती है। बवासीर रोग में कनेर और निम के पत्ते को एक साथ पीस कर लेप बना लें। इस लेप को बवासीर के मसो पर प्रती दिन दो से तीन बार लगाएं। इससे बवासीर के मस सूख कर जड़ जाते हैं। कनेर की जड़ को ठंडे पानी के साथ पीस कर दस्त के समय जो अर्ष यानि की बवासीर बाहर निकलाते हैं उन पर लगाएं। इससे बवासीर रोग ठीक होता है। नपुन सकता सफेद कनेर की 10 ग्राम जड़ को पीस कर 20 ग्राम वनस पती घी के साथ पका लें। इस तैयार मलहम को अपने गुपतांगों पर सुबह शाम लगाने से नपुन सकता दूर होती है। दर्द में लाल कनेर के पत्तों को पीस कर तेल में मिलाकर लेप बना लें और इस लेप को जोड़ों पर लगाएं। इस लेप को सुबह शाम जोड़ों पर लगाने से दर्द में आराम मिलता है। इसके अलावा धात रोग में सफेद कनेर के पत्तों का कारहा बना कर पीने से धात रोग एवं गर्मी से होने वाले रोग इत्यादी ठीक होता है अंड कोश की खुजली सफेद या लाल फूल वाली कनेर की जड़ को तेल में पकालें और इस तेल को अंड कोश की खुजली पर लगाएं इससे अंड कोश की खुजली दूर होती है और फोड़े फुन से भी मिट जाते हैं अंड कोश की सूजन सफेद कनेर के पत्ते को काजी के साथ पीश कर हलका गर्म करके अंड कोश पर बांधें इससे अंड कोश की सूजन दूर होती है दांतों के दर्द में सफेद कनेर की डाल से प्रती दिन दो बार दातुन करने से दांत का दर्द ठीक होता है और दांत मजबूत होते हैं बाल अगर आपके सफेद हो रहे हो तो सफेद और लाल कनेर के पत्तों को दूध में पीश कर सिर में लगाने से बालों का सफेद होना यानि कि पलित रोग कम होता है पीले रंग के फूल वाले कनेर का प्रियोग ज्यादा लाफकारी होता है इसमें इसके अलावा अगर आपके बाल गिर रहे हों तो कनेर की जड दंती एवं कड़वी तोरई को एक साथ पीस कर केले के रस एवं तेल के साथ पका लें इस तैयार लेप को सिर पर लगाने से बालों का गिरना बंद होता है अफिम की अगर आपको आदत लग गई है तो अफिम की आदत छोड़ाने के लिए 100 मिली ग्राम कनेर की जड को बारीक पीस कर चून बना लें इस चून को दो चम्मच की मातरा में दूद के साथ कुछ हपतों तक नियमित रूप से सिवन कराने से अफिम की लट छोटी जाती है इसके अलावा अगर आपको कुटा काट ले तो सफेद कनेर की जड की छाल का बारीक चून बना कर 60 मिली ग्राम की मातरा में चार चम्मच दूद में मिला कर दिन में दो बार एक हपते तक रोगी को पिलाएं इससे कुटे का जहर उतर जाता है अगर शरीर का कोई भी अंग स सूज गया हो तो लाल या सफेद फूल वाले कनेर के पत्तों का काढ़ा बना कर मालिश करें इससे सूजन में जल्दी आराम मिलता है सूजन और दर्द को दूर करने के लिए लाल या सफेद फूल वाले कनेर की जड को गाई के मुत्र में पीस कर लगाएं इसससे सूजन एवं दर्द ठीक होता है इसके आलावा अगर आप उपदंश यानि की सिफिलिस से परेशान हैं तो लाल फूल वाले कनेर की जड़ को पानी में घीस कर रोग ग्रस्त स्थान पर लगाने से लाव होता है इसके पत्तों का कारा बना कर घाव को धोना भी लावकारी होता है सफेद कनेर की जड़ को पानी में पिसकर उपदंश पर लगाने से घाव सुजन जलन एवं दर्द ठीक होता है कुष्ट रोगों में यानि की अगर आपको सफेद दाग है तो 200 ग्राम कनेर के पत्ते को एक बाल्टी पानी में उबाल लें और इस उबले हुए पानी से नहाए इससे कुष्ट रोग यानि की कोड के जखम समाप्त होते हैं सफेद या लाल फूल वाले कनेर की जड़ को पिसकर गाई के पिशाब में मिलाकर कुष्ट यानि की कोड पर लगाने से आराम मिलता है सफेद कनेर के 100 गराम पत्ते को 2 लीटर पानी में उबाल लें जब यह काली पानी में मिलाकर नहाゃे प्रति दिन इस तरह पानी तयार करके कुछ महीनों तक नहाने से कुष्ट रोग ठीक होता है कनेर की जड़ की छाल का रस निकाल कर रोग गरस्त तृस पर लगाने से कोड amr hasag और अन्यत्वचारों के साथ होते हैं कनेर की जड़की छाल को काया में सुखा लें और इसका चुन बनाकर जखम पर छिड़कें इससे जखम ठीक होता है कनेर के ताजे ताजे फूल की 50 ग्राम के मात्रा को 100 ग्राम मीठे तेल में पीस कर कम से कम एक सब्ताह तक रख दें एक सब्ताह के बाद इसमें 200 ग्राम जैतुन का तेल मिलाकर एक और बदन दर्द को भी भारी रहत मिलती है सफेद का नेर की पतियां छाया में सुखा कर महिन पीस लें सिर में जिस भाग में दर्द हो रहा हो उधर के नथूने में उसमें से दो चावल के बराबर फूंक दें इस क्रिया से नाक से खून पानी गिरेगा और धेर सारी छिंक के आकर आधा सीसी में आराम हो जाएगा यानि कि आधे सर का दर्द दूर हो जाता है माथे में बलगम या पानी रुक जाने से सिर दर्द होता है उसमें भी स्क्रिया से लाब होता है लाल कनेर के फूल और नाम मातर की अफिम दोनों को मिला कर पानी के साथ पीस कर गर्म करके मस्तक पर लेप करने से कुछी देर में सिर का भयानक दर्द और सरदी जुकाम ठीक हो जाता है कनेर के पत्तों को कड़वे तेल में भून कर शरीर पर मलने से खुजली शान्त हो जाती है कनेर के पत्ते गंधक सरसों का तेल मिट्टी का तेल इन सब का मरहम बना कर लगाने से दाद कुछें दिनों में साफ हो जाता है इसके अलावा क्रिमी रोग में कनेर के पत्तों को तेल में पका कर घाव पर बांधने से घाव के कीड़े मर जाते हैं अगर आपको सिर दर्द हो रहा हो तो कनेर के फूल और आउले को कांजी में पीस कर लेप बनाएं इस लेप को अपने सिर पर लगाएं इस प्रयोग से सिर का दर्द ठीक हो जाता है नित्र रोगों से अगर आप पीडित हैं तो आँखों के रोग को दूर करने के लिए पीडे का नेर के पोधे की जड़ को सौफ और करंज के साथ मिला कर बारिक पिसकर एक लेप बनाएं इस लेप को आँखों पर लगाने से पलकों की मुटाई जाला फूली और नजला इत्यादी बिमारी ठीक हो जाती है इसके अलावा दातुन के रूप में भी आप इसका प्रियोग अगर करते हैं तो सफेद कनेर की पोधे की डाली से दातुन करने से हिलते हुए दात मजबूत हो जाते हैं इस पोधे का दातुन करने से अधिक लाब मिलता है इसके साथ साथ कुछे का आपको लोस भी हो सकते हैं कनेर से अगर आप नहीं जानते हैं तो इसलिए हम आपको बता दें क्योंकि ये भी जानना बहुत जरूरी है कनेर एक प्रकार का जहर है जिसे खाने से फेफडों को नुकसान हो सकता है इसके सिवन से हरिदय और श्वास की गति रुख सकते है अतह इसके प्रयोग और शधी के रूप में करते समय बहद सावधानी रखनी चाहिए क्योंकि इसका रस पीट में नहीं जाना चाहिए अन्द तक के लिए धन्यवाद नमसकार दोस्तों